नमस्कार दोस्तो टेक्निकल मस्ती चैनल पर आप सभी का स्वागत है और यहाँ पर मैं करता हूँ मुबैल फॉन्स की अन्बॉक्सिंग और कमपेरिजन जिससे आपको एक नया स्मार्टफॉन पर्चेस करने में कोई दिकत ना है दोस्तो अगर आप 7.5-8.000 पर के रेंज के अंदर एक नया स्मार्टफॉन लेने की सोच रहे हो तो आज की ये वीडियो आपके काम किया है क्योंकि आज मैं लिके आया हूँ इस रेंज के अंदर मिलने वाले पूरे 5 स्मार्टफॉन जिसमें पहला स्मार्टफॉन हमारे पास रियल्मी नार्जो 50i, दूसरा हमारे पास रियल्मी C20, तीसरा रेड्मी 9A स्पोर्ट और चौथा हमारे पास इंफिनिक्स स्मार्ट 6 और पांचवा पोको C31 इन सभी स्मार्टफॉन की अन्बॉक्सिंग करेंगे एक साथ और एक एक करके सब के बारे में आपको जानकारी दूँगा वीडियो में तो बने रहे हैं मेरे साथ वीडियो में चैनल पे आए हो फास्ट टाइम और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे आपको एक सब्सक्राइब का बटन नजर आ रहा होगा उसको दबा दीजिए ऐसी वीडियो आप के लिए मैं आपर रेगुलर लाता रहता हूं तो बिना समय कवाई जल्द जे करते हैं सभी स्मार्ट फॉन की अन्बॉक्सिंग स्टार्ट दोस्तो वीडियो हमारी ज्यादा लंबी नहों इसलिए हमने बॉक्स के अंदर मिलने वाले सारे एसेसिरीज को निकाल के बाहर चार्जर से मिलती है वहीं Realme C20 में भी आपको बिल्कुल सेम टू सेम चार्जर अडप्टर मिलता है 5 वोल्ट 2 एंपेर की आउटपुट रेटिंग के साथ दोनों स्मार्ट फॉन में आपको वाइट कलर की नॉर्मल माइक्र यूएस्पी केबिल दी गई है केबिल की स्मार्ट फॉन में ब्लैक कलर की नॉर्मल माइक्रो यूएस्पी केबिल मिलती है यहां भी केबिल की लेंध और क्वाल्टी ठीक टाग मिल जाती है और अंत में इंफिनिक्स स्मार्ट 6 में देखें तो यहां पर यह रहा है चार्जर अरप्टर यह 10 वोट का है 5 वोल्ट 2 पेर की आपको इससे आउटपूट रेटिंग मिलती है और यहां भी आपको वाइट कलर की एक नॉर्मल माइक्रो यूएस्पी केबिल दी गई है यानि कि इन सभी स्मार्ट फॉन में से आपको कोई वी टैप सी यूएस्पी केबिल नहीं देता और फॉन को स्वेप्टी द दगवा मिल जाता है बैक साइड में प्लास्टिक बॉडी दी गई है डुवल टॉन डिजाइन आपको बैक पैनल में नज़र आएगा उपर है मैट फिनिस नीचे टेक्शर डिजाइन हलके रिजिस जिन पर स्क्रेच कमाते हैं इस स्पीकर भी आपको बैक साइड में ही दि पर कुछ नहीं लेप साइड में सिम ट्रे और वाटम में 3.5 mm का ओडियो जैक प्रैमरी माइक और चार्जिंग जैक दिया गया है मुबाइल को आमने वूट कर रहा है और इसकी ब्रैडनेस भी अल्रेडी फुल है तो डिस्पले आपको काफी कलरफुल और ब्रैट मिल जात सकते हैं इसके लावा कुछ फॉल तो प्रेइंस्टॉल एप भी आपको आप पर दी गई है हाला कि आप इने इस्टॉल कर सकते हैं 6.5 इंच की आपको इसमें HD प्लस IPS LCD दी गई है जिसका एस्पेक्ट रिसो ट्वेंटी स्टुनाइन स्क्रीन रेजिलेशन 720 तो 1600 फिक्सल देंसिटी 270 BPI की मिलती है 165.2 मिलीमेटर इसकी हाइट है 8.9 मिलीमेटर इसकी थिकनेस है और 195 ग्राम इसका वेट है अंदर है 5000 अबेच की बैटरी इसके अलावा 1.6 GHz का उक्टाक और प्रोसेसर और चिपसेट उनिसोक SC9863 एक आपको इसमें मिलता है 28 एनेम का फैब्रीक इसका आपको इसमें मिलता है और एक आपको सब्सक्राइब केमरा पर आपको 7,499 मिलता है और आपको समार्ट फॉन फॉन फ़ाट को घे गया है और back side में आपको plastic body मिलती है corner थोड़े से कर भी आपको देखने को मिलेंगे और matte finish के साथ एक lining जिस पर realme की branding और speaker यहाँ पर दिया गया है camera आपको इसमें भी 8 Megapixel का with LED flashlight दिया गया है और right side में power on key plus volume rockers उपर कुछ नहीं left side में sim tray और bottom में आपको 3.5 mm का audio jack primary mic और charging jack दिया गया इसको भी हमने already boot करके रखा वाया है बिल्कुल सेम नारजो 50i के जैसा ही आपको इसका interface wallpaper और brightness और color काफी अच्छे आपको यहाँ पर दिये गए है यूजर interface देखे तो scroll up करते ही यहाँ पर आपको सारे के सारे application नजर आएंगे fall to pre-install app यहाँ भी दी गई है भर भर के हलाकि आप इन्हें install कर सकते है edge bezels भी आप देख सकते हैं नीचे चिन थोड़ी ज़्यादा मिलती है और navigation की आपको यहाँ पर दी गई है 4108 की brightness आपको इसमें मिलती है बिल्कुल सेम 50i में भी दी गई है 165.2 mm इसकी height है दोनों की height को एक साथ देखते हैं तो देखे बिल्कुल सेम height के हैं दोनों smart phone और thickness भी बिल्कुल सेम मिलती है आपको 8.9 mm की 190 gram इसका weight है और अंदर 5000 mm की बैटरी लगी हुई है इसमें आपको 2.3 GHz का octa-core processor और chipset आपको इसमें MediaTek Helio Z35 का दिया गया है तो यहाँ पर मैं कहूंगा कि Narzo 50i से better chipset आपको मिलता है Realme C20 में इसके अलावा 12 mm का fabrication आपको इसमें मिल जाता है 2GB RAM LPDDR4X की 32GB का internal storage storage type EMC 5.1 का आपको इसमें मिलता है Android version 11 दिया गया है और इसके अलावा आपको इसका camera दिखाएं तो rear camera को normal mode में on कर लेते हैं जो भी permission मांगे allow कर दीजिए तो यह रहा है इसका camera और camera quality आपको यहाँ भी काफी अच्छी मिल जाती है zooming आप इससे कर सकते हैं 4X तक zoom वही नार्जो 50i से भी कर सकते थे वही front selfie camera 5 मेगा विक्सल का दिया गया है और काफी bright और colorful इसका front selfie camera भी आपको मिल जाता है अब आते हम तीसरे smartphone जो है हमारे पास Redmi की ओर से Redmi 9A sport sorry दोस्तों इसका price बताना बूल गया यह भी 7,499 रुपे में आपको मिलता है वही Redmi 9A में आपको मिलते हैं दो वेरेंट 2GB 32GB वेरेंट मिलेगा आपको 6,999 रुपे में और यह है 3GB 32GB वेरेंट जो आपको मिलेगा 7,999 रुपे यानि कि 3GB RAM और 32GB internal storage के लिए आपको 1000 रुपे उपर खर्च करने पड़ते हैं तो इसका जो front look है वो कुछ ऐसा आपको नजर आएगा इसमें कोई भी scratch guard पहले से लगावा आपको नहीं मिलता है वो आपको खुद लगाना पड़ेगा application आप यहाँ पर देख सकते हैं user interface home screen में right side में scroll करने पर यहाँ सारे के सारे application नजर आएंगे file to install app यहाँ भी दिये गये हैं हलाकि इने भी आप रिस्टॉल कर सकते हैं edge bezels भी आपको दिखा देते हैं तो corner से thick और नीचे से थोड़े ज़्यादा bezels आपको नजर आते हैं back panel पे नजर डाले लेकिन इन दोनों स्मार्टफॉन से उपर 13 मेगा विक्सल का रियर केमरा और 5 मेगा विक्सल का सेल्फी केमरा मिलता है मुबाइल के right side में power on key plus volume rocker ऊपर 3.5 mm का audio jack और bottom में primary mic charging jack और speaker grill दिया गया है इसमें आपको 2 GHz का octa-core processor और chipset mediatek helio z25 का दिया गया है 12 mm का fabrication ग्राफिक आपको power vr g8320 के मिलते हैं और 3GB RAM LPDDR4X की 32GB का इंटर्नल इस्टोरेज टाइप eMMC 5.1 का आपको इसमें मिलता है android version 10 आपको इसमें दिया गया है इसके लावा आपको इसमें 6.5 inch की HD plus IPS LCD मिलती है जिसका aspect ratio 269, screen resolution 720 x 1600 pixel, pixel density 270 ppi के आपको इसमें मिलती है pixel density 269 ppi के आपको इसमें दी गई है 164.9 mm इसकी height है 9 mm की thickness है और weight है 195 gram अंदर 5000 mAh की battery लगी है इसकी अलावा इसका camera भी open करके देख लेते हैं तो यह हो गया इसका normal mode में camera on 13 megapixel का camera है लेकिन brightness बहुत कम आपको नजर आएगी यहाँ पर आप देख सकते हैं मुझे इससे better in दुने smartphone का camera लगा इसमें brightness आपको बहुत कम मिलती है colors भी आपको फिके फिके देखने को मिलते हैं लेकिन zooming power इसकी ज़्यादा है पूरा 10 गुना zoom आप इससे कर सकते हैं यह देखे इंडिया इस नमर वन smartphone brand बिल्कुल क्लियर आपको नजर आ रहा होगा फ्रेंट में आपको 5 megapixel का selfie camera मिलता है और यह भी एक average selfie camera आपको इसमें दिया गया है और इसमें stories आपको बहुत ज़्यादा मिलता है SSD 4GV का 6.6 inch की आपको इसमें HD plus IPS LCD दी गई है scratch guard पहले से लगावा मिल जाता है front selfie camera में भी आपको LED flashlight मिल जाता है आइकन आप देख सकते हैं colorful और bright display आपको इसकी मिल जाती है इसमें आपको 500 nits की brightness दी गई है बाकी के सभी smartphone में 400 nits की brightness दी गई है इसके अलावा user interface देखे तो scroll up करते हैं आपको यहाँ पर सारे के सारे application नजर आएंगे फाल्टू के bloatware और pre-install app भी आपर भर भर के दिये गए है हालाकि आप इन्स्टॉल कर सकते हैं 6.6 inch की आपको इसमें HD plus IPS LCD मिलती है जिसका aspect ratio 229 screen resolution 720 x 1600 pixel density 266 ppi की दी गई है 165.5 mm इसकी height है और 8.8 mm की इसकी थिकने से 195 gram इसका weight है और अंदर 5000 mh की battery लगी हुई है इसमें आपको 2 gigaards का quad core processor और chipset MediaTek Helio A20 का दिया गया है 12 mm का fabrication 2 GB RAM LPDDR4X की 64 GB का internal storage प्लस आपको इसमें 1 GB की virtual RAM भी मिल जाती है यह आपको हम यहाँ पर दिखा देते हैं तो यह देखें सेटिंग के अंदर आप देख सकते हैं 2 GB RAM अल्रेडी है फ्लस 1 GB virtual RAM भी मिल जाती है XOS आपको इसमें मिलता है जिसका वर्जन है 7.6.05 मेगाविक्सल सेल्फी कैमरा 8 मेगाविक्सल रियर कैमरा दिया गया है बोडी देख लेते हैं तो बैक साइट से आपको यहाँ पर काफी इकलिशीफ फिनीसिंग के साथ प्लास्टिक बॉड़ी दी गी है जिस पर फिंगफिन सेंसर भी आपको मिल जाता है बाकि कोई स्मार्टफ़ॉन आपको फिंगफिन सेंसर नहीं दे रहे हैं जो अभी तक के तीन स्मार्टफ़ॉन थे इसमां आपको dual camera मिलते हैं 8 plus AI lens camera with LED flash die नीचे Infinix की branding की गई है और राइट साइड में power on key plus volume rock cars उपर की साइड कुछ नहीं left साइड में मिलती है आपको sim tray और bottom में 3.5 mm audio jack primary mic charging jack और speaker grill सब कुछ bottom में एक साथ दिया गया है camera काफी colorful मिल जाता है अला कि brightness उनीच ज्यादा नहीं नजर आएगी आपको इसके camera से 4X तक आप इससे zoom कर सकते हैं front selfie camera 5 Megavixel का है और काफी colorful इसका selfie camera आपको मिल जाता है रांत में हमारा पांच्वां स्मार्ट फॉन जो है कि अलावा back side में आपको plastic body दी गई है कर भी back panel है उपर matte finish नीचे texture design नीचे texture design इंफर रिजिस है fingerfin sensor भी आपको इसमें मिल जाता है camera setup पे नजड़ डाले triple camera के साथ आता है यह smartphone जिसमें आपको 13 Megavixel का main camera 2 Megavixel micro 2 Megavixel depth sensor camera with LED flashlight दिया गया है नीचे poco की branding की गई है और right side में power on key plus volume rockers उपर की side 3.5 mm का audio jack left side में sim tray और primary mic charging jack और speaker grill आपको bottom में दिये गए है इसको भी हमने already boot करके रखावा है इसकी brightness को भी full कर देते हैं तो यहाँ पर आपको काफी colorful display मिल जाती है अला कि brightness काफी कम है 400 Nets की brightness आपको इसमें मिलती है user interface scroll आप करते हैं आपको यहाँ पर सारे के सारे application मेजर आएंगे फाल तो pre install app भी यहाँ पर भर भर की दिये गए है हलाकि आप इन्हें uninstall भी कर सकते हैं इसमें आपको 60 Hz का refresh rate मिलता है और यहाँ पर हम इसके display देखे हैं तो 6.53 इंच की आपको इसमें HD plus IPS LCD मिलती है जिसका aspect ratio 229, screen resolution 720 to 1600 pixel और pixel density 270 ppi की दी गई है 164.9 mm इसकी height है 9 mm की थीकने से 5000 अमेज की battery लगी भी है 195 ग्राम इसका weight है और इसमें आपको 2.3 GHz का octa core processor और chipset MediaTek Helio Z35 का दिया गया है 12 NM का fabrication, graphic power VR G8320 के आपको इसमें मिलते हैं इसके अलावा expendable memory आप इसमें 512 GB तक बढ़ा सकते हैं बागी के सभी smartphone में भी आप लगवग 512 GB तक का memory का गुसा सकते हैं